स्पोर्ट सार आपके साथ मैं हूँ अपूर मिश्रा इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर CSK के लिए आ रही है सुरेश शुरैना के लिए आ रही है और मैं इसे कह सकता हूँ कि एक बड़ी खुशखबरी भी है चेनरी सुपर किंग्स के उन तमाम फैंस के लिए जो निराश हो गए थे IPL 2020 में क्योंकि निराशा जाने प्रदेशन किया था उनके टीम में बड़ी खुशखबरी ये है कि सुरेश शुरैना की CSK में वापसी हो सकती है IPL 2021 में जी हाँ बिल्कुल सही सुना आपने तमाम फैंस जो करोडों फैंस हैं CSK के वो यही चाहते थे कि सुनेश रहना वापस आ जाए और लगातार जब CSK खराप प्रदेशन कर रही थी IPL 2020 में भी सभी फैंस एक सुर में यही डिमांड कर रहे थे कि रहना को वापस बुलाईए लेकिन कुछ ऐसा हुआ पिछले सीजन में जिसकी वज़ा से रहना नहीं आ पाए लेकिन हाँ अब यह बहुत बड़ी खबर आ रही है और इस खबर का आप सोर्स पूछेंगे तो आपको बता देता हूँ दरसाल मूंबई मिरर ने इस खबर को चापा है और इस खबर को बताने के लिए उन्होंने सहारा लिया है एक CSK के अफिशेल का नाम नहीं बताया है लेकिन हां यह बताया है कि CSK के एक अफिशेल से बात हुई है और उन्होंने खुद ये कहा है कि we will have RARISA back in IPL 2021 और रहना ऐसे खिलाडी हैं जिनके बिना हमारा पिछला सीजन बड़ा खराब गया था इस वज़ा से हम सोच नहीं कि एक बार फिर से उनको वापस बोलाएंगे आप चिंता मत कीजिए वो कहीं नहीं जाएंगे CSK में ही वापस आएंगे और इसके लिए उनको एक बार फिर से कांट्रैक्ट रिन्यू करना पड़ेगा एक बार फिर से साइन करना पड़ेगा वो तो खेर कोई दिक्कत है नहीं क्योंकि पिछले साल जब माफ की जिगा इसी साल आईपियल 2020 में जब रहना वापस चले गए थे इंडिया अब आगया कि देखते हैं चीज़े कैसे और ज़्यादा क्लियर होती है बाकि हम भी कोशिश कर रहे हैं सीएसके के ऑफिशल से बात करने की किसी से बात हो जाए तो अब फिर हम भी आपको ख़बर पुखता करके बता दे लिए कि बड़ी खबर है और अगर सीएसके के ऑफिशनल ने कहा है तो वाकई सीएसके के लिए इससे अच्छा आईपियल 2021 में नहीं हो सकता कि उसको उसका सबसे बड़ा मैच विनर जिसे मिस्टर आईपियल कहा जाता है वो वापस उसे मिल जाए कैसी लगी ये खबर बताईएगा जरूर वीडियो को शेयर जरूर कीजेगा ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुचाईएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा बहुत बहुत शुक्रिया